है हलो फ्रेंड्स वेल्कम बाइक टू मैं चैनल फ्रेंड्स आज मैं अपने इस ड्रेसीना की रिपोर्टिंग करने जा रही हूं है करीब दो साल से इसमें लगा हुआ है और इससे एक नए पॉट की बड़े पॉट की जरूरत है यह देखिए कितने सारे इसमें पॉफ निकल रहे हैं और यहां से कट करके की थी तो दू ब्रांच निकले थे तो अब मैं अब मैं इससे निकालने की कोशिश कर रही हूं हुआ है मट्टी को लूज कर देते हैं तक यह असानी से निकल भी जाए है ओके फ्रेंड्स देखिये अ इसकी हालत अच्छी है और अभी मट्टी भी अच्छे हैं इसमें तो फिर भी मैं इसे एक बड़ा पॉट देहीं दूंगे तक ही अच्छा से चले ड्रेसीना का प्लांट मेरे पास थी तीन प्रेंड्स लेकिन यह कले में दो समर में दो चले गए बस यह एक बचा है और इसकी सब्सक्राइब तो अच्छी है और मैं इसे यह मट्टी के गमले में लगाऊंगी इससे मैं बड़ा पॉट दे रही हूं देखियों इसका डैने सब्सक्राइब और उसको देनेजल को इससे इससे ढख दे रहे हैं और इसकी पॉटिंग मिक्स की बाद करते हुआ कि यह वर्मिंग कमपोज्ट है यह कीचन कमपोज्ट है देखिए कितना अच्छा से कमपोज्ट हो चुका है बिल्कुल भी नहीं रहा और यह कोकोपीट है यह चारकोल है यह नीम खली है इसमें सीविट के दाने है और यह हमारे पुराने गंबले की मटी है अब इस पर मैं अपने पुराने गंबले की मटी को यूज़ कर रही हूँ और इससे अच्छे तरह से मिक्स कर लेते हुँ अब इसमें तो रिषी है फंगी साइड में डाल दे रही हूं फ्रेंड यह की फोगल में अगस्ना लगे और वाटरन के कारां बर्सात के पाणी पर तो भी रहा है और यह पुरी तरह से मिक्स हो गई पॉटिंग मिक्स को और सुखे पत्ते भी डाल दे रहे हैं कंपोर्च होते रहेगा और गंबले का वेट भी कम रहेगा अब फिर अपर से डाल दे रहे हैं मोटी पॉटिंग मिक्स पॉटिंग मेडिया बहुत ही अच्छा बना है और आप इसे रख रहे हैं थोड़ा सा कम कर देते हैं जब पत्सु के पत्ते गलेंगे तो जाएगा और नीचे जिद दबेगा और इधर से पुरा सोईल भड़ दे रहे हैं कि अच्छी तरह से हिला दे रहे हैं तक यह पॉपेट हो तो निकल गया और इसे दबादी रहे हैं साइट से इसमें पानी डाल दे रहे हैं अच्छी तरह से अगर वीडियो अच्छी लेगी तो लाइक किजिए कॉमेंट किजिए